Hello everyone, welcome back to GDC. जैसा कि आपको पता है, डी फार्मेसी सेकेंड ईयर का हम बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जो है Community Pharmacy And Management, ये हम करा रहे हैं। और Community Pharmacy And Management से आपके फाइनल एग्जाम में भी क्वेश्चन आते हैं, as well as exit exam वगैरह में भी इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। तो इसी Community and Pharmacy Management का जो सब्जेक्ट है, इस पूरे सब्जेक्ट को हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। हर एक चैप्टर के हर एक पार्ट को यहाँ पे डिटेल में आप पढ़ोगे, उसको समझेंगे, साथ ही साथ इसके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, क्या क्या चीजें पढ़नी है, किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, साथ ही साथ हर एक डाउट इस सब्जेक्ट से रिलेटेड आपको मिल जाएगा। सब्जेक्ट के सारे वीडियोस भी देखिएगा, सब कुछ देखिएगा, ताकि आपका सारा डाउट इस सब्जेक्ट से क्लियर हो सके। जी हाँ, चलिए स्टार्ट कर देते हैं Community Pharmacy And Management का जो पहला आज का वीडियो होगा। उसमें हम क्या, जब सिलेबस आप निकालोगे ना, पीसीआई का सिलेबस आपके पास सबके पास होना चाहिए और ये बहुत जरूरी है, सिलेबस आप लोग निकलवा लीजिएगा। उस सिलेबस में Community Pharmacy Management का जो चैप्टर नंबर वन है, उस चैप्टर नंबर वन में क्या क्या चीजें पढ़नी है Community Pharmacy Practice के बारे में। बोले तो Community Pharmacy होती क्या है, उसका डिफिनीशन पढ़ना है, उसकी हिस्ट्री पढ़नी है, उसका डेवलपमेंट पढ़ना है Community Pharmacy का। आपके इंटरनेशनल सिनेरियो की बात करके और इंडियन इंडियन सिनेरियो की बात करके ये सब कुछ दिखा देना है क्या कि भैया इंटरनेशनली क्या हिस्ट्री रही है Community Pharmacy की, क्या डेवलपमेंट रहा है, और इंडियन तरीके से क्या हिस्ट्री, क्या डेवलपमेंट रही है Community Pharmacy की, उसके बारे में हमको यहाँ पे पढ़ना है। चलिए स्टार्ट कर देते हैं, पूरे वीडियो में जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना होने पाए। उससे पहले हम जान ले डियर, ये जो Community Pharmacy वर्ड है, जी हाँ, Community Pharmacy से आप क्या समझते हो? देखो, कम्युनिटी का मतलब क्या होता है सबसे पहले आपको समझना होगा। सिंपली अगर बात करते हैं क्या है, है ना, सिंपल, ये जो आपका सब्जेक्ट है क्यों डाला गया है आपके आपके सिलेबस में सेकेंड ईयर में क्यों डाला गया है? कम्युनिटी का मतलब क्या होता है, कोई मान लो समुदाय होता है, लेकिन यहाँ समुदाय से नहीं, या फिर सोसाइटी कह लो, समाज कह लो, है ना। देखो, ऐसी फार्मेसी यानी ऐसी दवा की दुकान जो कि किसी मार्केट में हो, किसी गांव में हो, किसी कस्बे में हो, किसी सोसाइटी, किसी कॉलोनी में हो, जो कि क्या करती है, दवा का डिस्पेंसिंग करती है, यानी दवा का डिस्पेंसिंग, दवा की कंपाउंडिंग, प्रिस्क्रिप्शन आया दवा दे दिया, सर्दी जुकाम बुखार है उसका ओटीसी मेडिकेशन दे दिया, पेशेंट को सलाह दे दिया, पेशेंट की थोड़ी बहुत केयर कर दिया। वो जो फार्मेसी की दुकान होगी, वो जो फार्मेसी का सेटअप होगा ना, वो क्या कहलाएगा, Community Pharmacy कहलाएगा, है ना। सिंपली वही चीज Community Pharmacy होती है। और जो हॉस्पिटल के अंदर फार्मेसी होता है वो होता है हॉस्पिटल फार्मेसी। कम्युनिटी मतलब जो सोसाइटी में जहां से आप दवा खरीदते हो मार्केट में और वो दवा देते हैं, सारी चीजें आपको सलाह देते हैं, अच्छे खराब की डीआर वगैरह की आपको जानकारी भी देते हैं। अगर रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होगा, सही फार्मासिस्ट होगा, तो सब कुछ एक Community Pharmacy के द्वारा परफॉर्म किया जाता है। तो यही चीज होती है Community Pharmacy। अब Community Pharmacy के बारे में डिटेल यहाँ पे हम देखेंगे भैया क्या होता है, इसके अंदर क्या क्या चीजें पढ़नी है, क्या सारी चीजें आपको Community Pharmacy के रिक्वायरमेंट रहती है, सब कुछ आपको इस पूरे चैप्टर नौ चैप्टर में आपको पढ़ना है।
क्लियर है? जिसमें आपका पहला चैप्टर यही है, जान गए कि डिफिनीशन पढ़ेंगे, हिस्ट्री पढ़ेंगे, डेवलपमेंट पढ़ेंगे, इंटरनेशनल सिनेरियो को देखते हुए और इंडियन सिनेरियो को देखते हुए। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले अगर बात करते हैं इस वाले यूनिट से किस किस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं आपके फाइनल एग्जाम में, तो डियर आप देख लो भैया, शॉर्ट आंसर की बात कर ले चार मार्क्स वाले में, तो सिंपली आपको पूछेगा कि भैया Community Pharmacy Practice होती क्या है, उसके कॉन्सेप्ट को सिंपली आपको एक डेढ़ पेज में लिख दोगे, चार नंबर आराम से मिल जाएगा। कैसे लिखोगे इस वाले पूरे लेक्चर में आपको बताएंगे। फिर रोल क्या होता है कम्युनिटी फार्मासिस्ट का, भैया दवा का डिस्पेंसिंग, दवा की compounding, safe and effective medication ensure करना, सही दाम पे, सही कॉस्ट पे, सही पेशेंट को प्रिस्क्रिप्शन की हैंडलिंग, सब कुछ यही तो रोल होता है। ये सारी चीजें भी आपको लिखनी पड़ेंगी। लॉन्ग आंसर की बात कर ले तो हिस्ट्री डेवलपमेंट और Community Pharmacy का लिखिए इंटरनेशनल सिनेरियो के हिसाब से, इंडियन सिनेरियो के हिसाब से। फिर उसके बाद फार्मेसी एजुकेशन का डेवलपमेंट लिखिए। ये पूरे क्वेश्चन देख लीजिए, सारे क्वेश्चन का आंसर आपको आज के सेशन में मिल जाएगा। उसे से रिलेटेड थोड़ा सा देख लीजिए, ये लेंदी है, थ्योरेटिकल सब्जेक्ट होता है तो आपको समझना होगा, बाकी लिखना अपने वर्ड में है, बस समझ लीजिए किसमें क्या लिखना है, कैसे हेडिंग बनानी है, उसी चीज को हम यहाँ पे समझाने वाले हैं। चलिए सबसे पहले अगर बात करते हैं फार्मेसी क्या होता है। देखो फार्मेसी एक ऐसा हेल्थ प्रोफेशन होता है जो कि आपके हेल्थ साइंस को केमिकल साइंस से लिंक करता है। इसका मतलब क्या हुआ सर? मतलब आपके जो बॉडी में डिजीजेस हैं उनको केमिकल बोले तो दवा के द्वारा लिंक करके उन डिजीज को ठीक करता है। बोले तो आपको बुखार हुआ है, सरदर्द हुआ है, तो बुखार सरदर्द आपका हेल्थ का इशू है, हेल्थ की साइंस है, हेल्थ की प्रॉब्लम है, यानी आपके शरीर में जो प्रॉब्लम है उसे हमने पैरासीटामोल ड्रग दे दिया, वो केमिकल कंपाउंड दे दिया और हमारा बुखार ठीक हो गया। यानी कि आपका फार्मेसी एक ऐसा प्रोफेशन है, ऐसा स्वास्थ्य का प्रोफेशन है जो कि हेल्थ साइंसेज और केमिकल साइंसेज को आपस में जोड़ने का काम करता है और अपना पैसा लेता है, चार्ज करता है। साथ ही साथ फार्मेसी प्रोफेशन ये भी इंश्योर करता है कि भैया हर एक मरीज को क्या हो, सेफ मेडिकेशन मिले, इफेक्टिव मेडिकेशन मिले, है ना, मरीज सेफ और इफेक्टिव मेडिकेशन का यूज करे। ये सब कुछ भी क्या होता है, एक तरह से कह सकते हो फार्मेसी ही तो होता है। तो फार्मेसी इंडस्ट्री बहुत बड़ी है कि भैया हेल्थ साइंस केमिकल साइंस को लिंक करता है, सेफ और इफेक्टिव मेडिकेशन सबके लिए हो, सही दाम पे हो, सही दवा, प्रभावी दवा सबके लिए हो, यही तो इंश्योर करता है। साथ ही साथ फार्मेसी और क्या करता है भैया, कंपाउंडिंग करता है दवा का, दवा की डिस्पेंसिंग करता है। बस चीजों को जानो क्या क्या करता है, बाकी लिखना अपने वर्ड में है डियर, अपने वर्ड में लिखना है इसको, क्योंकि सब लेंदी है, ए टू जेड आप रट नहीं सकते, याद नहीं कर सकते। बस आप जानो फार्मेसी क्या है। Pharmacy is a broad profession which linkage the health sciences and chemical sciences, it ensure the safe and effective medication all.
पॉइंट वाइज, पॉइंट वाइज आपको लिखना होगा, अच्छे से लिखना होगा, तब जाके आप इसको कर पाओगे। ठीक है, तो फार्मेसी क्या क्या करता है भैया? दवा की कंपाउंडिंग करता है, दवा की डिस्पेंसिंग करता है, साथ ही साथ आपका मॉडर्न सर्विस देता है, जैसे पेशेंट की केयर करना, पेशेंट का प्रिस्क्रिप्शन हैंडल करना, पेशेंट को काउंसलिंग करना, पेशेंट की मेडिकेशन ऑर्डर को रिव्यू करना, सेफ्टी एफिकेसी को इंश्योर करना, ड्रग का इंफॉर्मेशन देना, सब कुछ ये role of pharmacist, role of community pharmacist, कुछ भी लिख सकते हो कि भैया दवा का वितरण करना, दवा का डिस्पेंसिंग, दवा की कंपाउंडिंग, दवा का पेशेंट का केयर, पेशेंट का मेडिकेशन हिस्ट्री रिव्यू, पेशेंट का काउंसलिंग, पेशेंट का ड्रग इंफॉर्मेशन देना, पेशेंट की सेफ्टी एफिकेसी को इंश्योर करना, सब कुछ तो काम होता है फार्मासिस्ट का या फार्मेसी वालों का, या कह लो Community Pharmacy का। ठीक है, अब जो वर्ड था ना Community Pharmacy, आप समझ गए होंगे Community Pharmacy का मतलब क्या हुआ भैया। सिंपली अगर यहाँ पे आप बात करो भैया Community Pharmacy की डेफिनेशन की, तो यहाँ पे देख सकते हो भैया Community Pharmacy क्या होती है, एक टर्म होता है, डिस्क्राइब किया जाता है किसके लिए, the provision of pharmaceutical care by pharmacist in primary health care setting. बोले तो आपकी जो सोसाइटी में है, आपके मार्केट में है, आपके कस्बे में है, आपके बाजार में है, आपके एरिया में है, जो दवा की दुकान है, जो दवा की दे रहा है, प्रिस्क्रिप्शन के द्वारा दवा देता है, कंपाउंडिंग करता है, छोटा मोटा सर्दी जुकाम हो गया उसकी दवा देता है, वो सेटअप, वो सेटिंग, वो जो एक प्लेस होता है, एक दुकान होती है, उसी को तो Community Pharmacy बोलेंगे। और उसमें जो व्यक्ति बैठा रहेगा उसे हम कम्युनिटी फार्मासिस्ट भी तो बोलेंगे। यानी कम्युनिटी फार्मासिस्ट आपके समाज के लिए क्या होता है, दवा के बारे में आपको प्राइमरी, जैसे भैया तुरंत अभी बुखार हो गया, उल्टी आ रही, कुछ हो गया, सर दर्द, बुखार, तो तुरंत कहाँ जाते हो, दवा की दुकान पे ही तो जाते हो। तो प्राइमरी, प्राथमिक एक तरह से आपका नीड को पूरा करता है दवाइयों की, कौन, Community फार्मासिस्ट। क्लियर है। साथ ही साथ अदर वर्ड में बात कर ले, अदर वर्ड में तो फार्मेसी क्या है, एक Community Pharmacy एक ऐसा सेटअप है फार्मेसी का, किसी भी कम्युनिटी में, किसी भी समाज, सोसाइटी, मार्केट, कस्बे में, जो कि पब्लिक के मेडिकेशन नीड को, पब्लिक के हेल्थ केयर नीड को फुलफिल करता है। पब्लिक की जो दवा की आपकी जरूरत है, दवा की जो चाहत है, उसको पूरा करने का काम कम्युनिटी फार्मासिस्ट करेगा। एक फार्मेसी का सेटअप होता है जो कि स्टॉक करता है मेडिकेशन को, मेडिकेशन को डिस्क्रिप्शन को यानी प्रिस्क्रिप्शन को डिस्पेंस करता है, साथ ही साथ ओटीसी मेडिकेशन को देता है, मतलब छोटा मोटा सर्दी जुकाम बुखार आ गया उसकी दवा देता है, बिना डॉक्टर के सलाह के ओटीसी ले ही सकते हो। तो वो सब कौन देगा भैया, एक Community Pharmacy वाला देगा, कम्युनिटी फार्मासिस्ट देगा। साथ ही साथ लोकेशन के हिसाब से Community Pharmacy हमारा साथ ही साथ कई हॉस्पिटल को भी दवा प्रोवाइड करती है, कई नर्सिंग होम को भी प्रोवाइड करती है। बोले तो आसपास कोई हॉस्पिटल है तो हॉस्पिटल के मरीज आते हैं Community Pharmacy से दवा लेने, तो Community Pharmacy आम लोगों को दे ही रहा है, हॉस्पिटल वाले मरीज को दे रहा है, नर्सिंग होम वाले मरीज को दे रहा है, सबको दे रहा है क्या दवा। क्लियर है।
चलिए, तो यहाँ पे आप समझ गए होंगे इंट्रोडक्शन क्या होता है फार्मेसी का और डिफिनीशन क्या होता है Community Pharmacy का या कम्युनिटी फार्मासिस्ट का। क्लियर है? फिर अगर हम बात करते हैं हिस्ट्री एंड डेवलपमेंट, चलिए यहाँ पे आपने सिलेबस में देखा होगा हिस्ट्री एंड डेवलपमेंट दो हिसाब से, एक देखना है इंटरनेशनल सिनेरियो, एक देखना है इंडियन सिनेरियो। बोले तो इंटरनेशनली फार्मेसी का उद्गम कब हुआ, फार्मेसी कब से प्रचलित हुआ, हिस्ट्री में फार्मेसी कहां से प्रचलित हुआ, कंपाउंडिंग डिस्पेंसिंग ये जो कौन लोग जानते थे, कौन लोग लाए, अंग्रेजी दवा की बात हो रही है। वैसे तो इंडिया में बहुत पुराना है, है ना, लेकिन अगर हम बात करते हैं क्या कि भैया कैसे फार्मेसी का उद्गम हुआ, इंटरनेशनल सिनेरियो की बात कर ले तो जो फार्मेसी का उद्गम हुआ, फार्मेसी का इवैल्यूएशन हुआ, फार्मेसी का अस्तित्व बना, कहां से बना भैया? इंग्लैंड से, यूरोप, आपका जो ब्रिटेन वगैरह जो आज के इंग्लैंड वगैरह है, अंग्रेज वाले, है ना, ये लोग आपके एलोपैथिक इसीलिए तो बोलते हैं अंग्रेजी दवा, क्योंकि अंग्रेज लोग यानी कि आपका इंग्लैंड से ये आपका शुरू हुआ था फार्मेसी। साथ ही साथ थर्टीन सेंचुरी की बात कर ले, तेरहवीं शताब्दी की बात कर ले, लगभग तेरह और सौ ईस्वी की बात है, अब तो दो हज़ार में है, है ना। फार्मेसी पहली बार अपीयर हुआ एक इंडिपेंडेंट प्रोफेशन की तरह यूरोप के अंदर। जी हाँ, यूरोप के अंदर किसके द्वारा, जब आपके रूलर कौन थे, फ्रेडरिक सेकेंड, ये इनके फोटो है, फ्रेडरिक सेकेंड जी थे। इन्होंने क्या किया, मेडिसिन और फार्मेसी को अलग-अलग बताया। बोले तो प्रैक्टिस ऑफ मेडिसिन, बोले तो जो डॉक्टर का प्रोफेशन है, डॉक्टर डायग्नोज करते हैं, मेडिसिन की सजेस्ट करते हैं, लेकिन दवा को बनाना, दवा की कंपाउंडिंग, दवा की डिस्पेंसिंग, ये सब फार्मेसी करता है। तो फ्रेडरिक सेकेंड ने तेरहवीं शताब्दी में पहली बार क्या हुआ, यूरोप में एज ए इंडिपेंडेंट आया। फिर जो फ्रेडरिक सेकेंड जी थे उन्होंने आपके डॉक्टर वाले प्रोफेशन और फार्मेसी प्रोफेशन को अलग-अलग बताया, बिल्कुल सही बात है। फिर एक वर्ड आता है एपोथेकरीज, दो नंबर में हमेशा पूछता है डियर, क्या होता है एपोथेकरीज मतलब क्या होता है, एक ऐसा पर्सन जो कि आपके दवाओं को प्रिपेयर करता है, दवाओं को डिस्पेंस करता है, दवाओं को बेचता है, वो कहलाता है एपोथेकरीज। ठीक है, नाम याद कर लो, डेफिनेशन याद कर लो, ऐसा व्यक्ति जो दवा को बनाएगा, दवा को बेचेगा, दवा को डिस्पेंस करेगा, जैसे फार्मासिस्ट, वही कहलाता है एपोथेकरीज। क्लियर है? चलो एपोथेकरीज भी क्लियर हो गया होगा। और इसका इंटरनेशनल सिनेरियो में पहले आप लिख दोगे, जब हेडिंग बनाओगे, हेडिंग बना लो, पहला इंग्लैंड में, यहां से एपोथेकरीज यानी फार्मेसी का उद्गम हुआ। फिर थर्टीन सेंचुरी में सबसे पहली बात आपका इंडिपेंडेंट प्रोफेशन की तरह आया। फ्रेडरिक सेकेंड ने फार्मेसी और एमबीबीएस या मेडिकल वालों को अलग बताया, एपोथेकरीज का डेफिनेशन लिख दोगे। फिर क्या होगा, सोलहवीं शताब्दी, एकदम लिखते जाओ, एकदम समझते जाओ, हर एक स्टेप वाइज। तेरहवीं शताब्दी में उद्गम हुआ, इंग्लैंड में हुआ, फ्रेडरिक सेकेंड ने अलग अलग बताया। फिर सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में क्या हुआ, जो आर्ट ऑफ एपोथेकरीज था वो आपका ब्रिटेन के साथ साथ अदर सब कॉन्टिनेंट, अदर कंट्री, ब्रिटेन हुआ, यूरोप हुआ, स्कॉटलैंड हुआ, नीदरलैंड हुआ, ऑस्ट्रेलिया हुआ, यहां तक भी फैलता रहा, फैलता रहा।
इंडिया में कैसे आया उसको आगे बताएँगे, ठीक है। तो ये आपका सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी में ये फैला। फिर जो 1617 ईस्वी की बात आती है, 1617 में क्या हुआ, जो किंग जेम्स फर्स्ट थे इंग्लैंड के, ये थे, इनका फोटो देख लो भैया। इन्होंने क्या किया, एपोथेकरीज को एक रॉयल चार्टर ग्रांटेड दिया, मतलब एक नियमावली बनाई एपोथेकरीज के लिए, यानी जो फार्मासिस्ट थे, जो दवा की कंपाउंडिंग करते थे, दवा की प्रिपरेशन करते थे, उनको क्या किया, ग्रॉसर बोले तो जो जनरल स्टोर वाले होते हैं, चना मूंगफली दाल साल बेचते हैं ना, साबुन साबुन सरफ, उनसे अलग बताया। क्यों भैया, फार्मेसी एक आर्ट वाली प्रोफेशन है, स्किल नॉलेज की प्रोफेशन है, एक सेपरेट प्रोफेशन है, उसमें दवा की बात आती है, बॉडी सिस्टम की बात आती है, तो वो नॉर्मल ग्रोसरी स्टोर से उन्होंने अलग बताया। किन्होंने भैया, ये जो आपके इंग्लैंड के किंग्स जेम्स फर्स्ट थे, है ना। यानी कि ग्रोसर क्या होता है, जो हाउस होल्ड फूड वगैरह गुड्स वगैरह बेचता है, उससे फार्मेसी को अलग बताया, एक नियमावली रॉयल चार्टर बताया बनाया, जिसमें इन्होंने क्या किया, फार्मासिस्ट को ग्रोसर वाले से अलग बताया। तो नेचुरली जो ग्रोसर थे उन्होंने रजिस्टर किया कि भैया नहीं, हम भी दवा बेचेंगे, हम भी दवा बेचेंगे, हमारे जो साबुन सरफ तेल दाल बेचते थे उसके साथ दवा भी बेच रहे थे। लेकिन यहाँ पे क्या होता था, ग्रोसर के पास कोई प्रोफेशनल स्किल नहीं थी पहले के समय में, 1617 सोच लीजिए, उस समय क्या था भैया, जो normal general store grocery store वाले थे वो भी दवा वगैरह छोटी मोटी बेचते थे, ट्रेडिंग करते थे। लेकिन भैया फार्मासिस्ट को क्या होना चाहिए, स्किल होता है, नॉलेज होता है, कैसे कंपाउंडिंग, किसको कितना डोज देना है, मेल को कितना देना है, फीमेल को कितना देना है, बच्चे को कितना देना है। ऐसे अगर कोई देने लगेगा तो मेल को भी 500 सौ दे दिया, बच्चे को भी 500 सौ दे दिया, तो कहीं ना कहीं वो घातक होगा कि नहीं, नुकसान करेगा कि नहीं। इसीलिए अलग बताया कि भैया इनको प्रोफेशनल स्किल होती है फार्मासिस्ट को, लेकिन ग्रोसरी वालों को कोई स्किल नहीं होती। तो तो भैया एपोथेकरीज की जो प्रैक्टिस करना, फार्मासिस्ट बनना क्या है, एक तरह से आर्ट था, एक तरह से मिस्ट्री, यानी स्किल और नॉलेज का खेल है। ये आपका इंटरनेशनल सिनेरियो में बताया गया, आपके ये सारी चीजें डेवलप हो रही थी कि भैया फार्मासिस्ट को मेडिकल साइंस से अलग हुआ, फिर आपका ग्रोसरी स्टोर वाले से अलग हुआ, क्योंकि इसमें प्रोफेशनल नॉलेज, स्किल और ये सारी चीजें चाहिए होती है, है ना, प्रैक्टिस चाहिए होती है, एक आर्ट होता है, एक <coughs> मिस्ट्री होती है, ठीक है। ये आपका हिस्ट्री देख लो थर्टीन सेंचुरी वाला, फिर सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी सोलह सत्रह में ये हुआ। फिर उसके बाद आप आगे क्या लिख सकते हो, अगर पूछेगा तो यही सारी चीजें आपको लिखनी है, पॉइंट वाइज, हेडिंग वाइज, जो आपका ईस्वी वगैरह उसको हाईलाइट करके बॉक्स बना के, है ना। फिर क्या होता है, ऑलमोस्ट 1617 के बाद क्या होगा, 200 सालों के बाद, लगभग 200 सालों के आर्गुमेंट के बाद एक एक्ट पास हुआ जिसे हमने क्या बोला, एपोथेकरीज एक्ट 1815। देखो 1617 में जेम्स इंग्लैंड वाले जो थे उन्होंने बताया कि भैया ग्रोसरी वाले से अलग है। उसके 200 सालों बाद, 200 सालों तक बहुत बहस चलती रही, बेचते रहे, लेकिन फाइनली इंग्लैंड में क्या एपोथेकरीज एक्ट आया 1815 में, एपोथेकरीज एक्ट आया। इससे पहले क्या होता था कि मेडिसिन वगैरह क्या था, ऐसे लोग बेच देते थे, ऐसे सप्लाई कर देते थे, ट्रेडिंग की तरह यूज करते थे। लेकिन जब ये आपका लॉ आया ना, इस लॉ के बाद जो आपके फार्मासिस्ट थे वो दवा को बनाते थे, उनको एक प्रावधान मिला, उनको एक क्या हुआ, सिंपली राइट मिला कि हम भैया फार्मासिस्ट एक अलग होंगे, समुदाय होंगे, वो प्रिपेयर करेंगे, सारी चीजें करेंगे। तो भैया फिजिशियन यहाँ पे क्या हो सकते हैं, ड्रग को डिस्पेंस नहीं कर सकते, लेकिन बहुत लोग करते थे। लेकिन भैया लॉ को वो क्या करते थे, तोड़ते थे। लॉ का मतलब यही था कि सिर्फ और सिर्फ आपके मेडिसिन कौन देगा, फार्मासिस्ट देगा। मेडिसिन से रिलेटेड सारी डिस्पेंसिंग कंपाउंडिंग कौन करेगा, फार्मासिस्ट करेगा। तो ये लॉ फार्मासिस्ट के लिए बनाया गया था, फार्मासिस्ट के हित के लिए बनाया गया था। तो भैया डॉक्टर आप नहीं डिस्पेंस कर सकते, अगर डिस्पेंस कर रहे हो तो लॉ आप तोड़ रहे हो। तो भैया इस का आउटकम क्या निकला, जो न्यू अपोथेकरीज एक्ट का क्लियर था भैया कि भैया two streams of practice involving medicine and pharmacy. इन्होंने यही बताया फार्मेसी अलग है और डॉक्टर का प्रोफेशन अलग है। किसने बताया, एपोथेकरीज एक्ट ने बताया। ठीक है, ये सब देखो अपने से लिखोगे, अपने से, जरूरी नहीं यार एक चीज याद करो, बस पॉइंट मेन मेन जो इवेंट हुए थे उसको याद कर लो, कब पास हुआ कब क्या हुआ, बाकी अपने से लिखो, अपने से सारी चीजें यहाँ पे लिखनी है। थोड़ा सा देखो हिस्ट्री वगैरह लेंदी होती है तो इसमें आपको घबराने की जरूरत नहीं है। फिर अगर हम बात करते हैं आगे क्या हुआ, फिर ट्वेंटी सेंचुरी यानी अब जो बीसवीं शताब्दी आ गई 2000 वाला ट्वेंटी सेंचुरी आई, तो भैया जो गवर्नमेंट है उन्होंने ग्रेटर कंट्रोल दिखाया फार्मेसी को रेगुलेट करने के लिए और फार्मेसी फील्ड को बढ़ाने के लिए बीसवीं शताब्दी से और बेहतरीन काम होने लगा। यानी कि जो कम्युनिटी फार्मासिस्ट है वो भी आपके ड्रग इंफॉर्मेशन सर्विस में जुड़ गए। कम्युनिटी फार्मासिस्ट जो आपके दवा वगैरह बेचते थे उन्होंने क्या किया, ड्रग का इंफॉर्मेशन देने लगे, किसको, डॉक्टर और पेशेंट दोनों को। साथ ही साथ हेल्थ का परीक्षण, हेल्थ स्क्रीनिंग सर्विसेज भी देने लगे। साथ ही साथ ड्रग थेरेपी की मॉनिटरिंग भी करने लगे, पेशेंट की काउंसलिंग भी करने लगे, मेडिकेशन चार्ट रिव्यू भी करने लगे। मतलब सब कुछ करने का अधिकार मिल गया किसको, कम्युनिटी फार्मासिस्ट को। कैसे धीरे धीरे डेवलप हुआ ना, पहले देखो थर्टीन सेंचुरी में क्या था, फिर सोलहवीं शताब्दी में क्या हुआ, फिर 1815 में जाके एक्ट पास हुआ। ऐसे कर करके ये आपके हिस्ट्री रह चुके हैं आपकी, कह सकते हैं इंटरनेशनल सिनेरियो में। फिर और हिस्ट्री क्या है आपका, यहाँ यूएसए की हिस्ट्री की बात कर ले क्या आपके फार्मेसी की, तो एक एक्ट पास हुआ, हुआ किस नाम से, ओबरा 90। ओबरा 90 का मतलब क्या होता है, omnibus budget reconciliation act of 1990, जो कि यूएसए में पब्लिश हुआ। जिन्होंने इस एक्ट ने जब स्टेब्लिश हुआ तो फार्मासिस्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बताया कि फार्मासिस्ट ही इंश्योर करेंगे कि जो ड्रग थेरेपी चल रही है वो सेफ चल रही है, इफेक्टिव चल रही है। ये किस एक्ट ने इनको अधिकार दिया, ओबरा 90। बोले तो यूएसए के अंदर एक एक्ट पास हुआ, इसको भी लिख सकते हो, ओमनीबस बजट रिकॉन्सिलिएशन एक्ट 1990, जिन्होंने क्या किया, यूएसए के अंदर फार्मासिस्ट को यह अधिकार दिया कि सिंपली उनको इंश्योर करना पड़ेगा कि मरीज को safe medication, effective medication, possible कम कॉस्ट पे मिले, ये सब इंश्योर करने का काम फार्मासिस्ट करता है। साथ ही साथ जो फार्मासिस्ट है वो भी एक्टिवली रिजॉल्व करेगा कि जो मेडिकेशन से रिलेटेड, उसके यूज से रिलेटेड प्रॉब्लम है, उनको भी फार्मासिस्ट ही रिजॉल्व करेगा। जैसे भैया पेशेंट का प्रिस्क्रिप्शन को रिव्यू करना, प्रिस्क्रिप्शन में कोई गलती तो नहीं है, प्रिस्क्रिप्शन में कोई मिस डोज तो नहीं है, कोई ओवरडोज तो नहीं डॉक्टर ने लिख दिया, डॉक्टर को भी बताना, पेशेंट को भी बताना। साथ ही साथ टाइम टू टाइम डिस्पेंसिंग करते रहना। फिर भैया पेशेंट के केस का रिकॉर्ड बनाना, पेशेंट को काउंसलिंग प्रोवाइड करना, पेशेंट को हर एक चीज प्रोवाइड करना। कौन बताया भैया? ओबरा एक्ट में बताया गया कि फार्मासिस्ट की ये सब जिम्मेदारी होगी, फार्मासिस्ट को ये सब करना होगा, है ना। साथ ही साथ अब्रॉड कंट्री में क्या हुआ होता है, जो फार्मेसी यानी बी फार्मा और डॉक्टर ऑफ फार्मेसी यानी फार्म डी, दो कोर्स। यहाँ तो इंडिया में डी फार्मा मिनिमम वैल्यू होती है, लेकिन विदेशों में क्या होता है, जो बी फार्मा होता है और फार्म डी होता है, ये डिग्री रिक्वायर होती है मिनिमम। अगर फार्मासिस्ट एज ए आपको रजिस्टर्ड होना है या प्रैक्टिस करना है एज ए फार्मासिस्ट, तो आपको बी फार्मा या फार्म डी होने चाहिए विदेश में। चलो ये सारी चीजें तो हो गई। क्या dear, international scenario. International scenario अगर पूछेगा चार नंबर, पांच नंबर, दो नंबर जैसे पूछेगा, तो सिंपली आपको कहां से स्टार्ट करना है, इंग्लैंड से स्टार्ट हुआ। तेरहवीं शताब्दी में क्या हुआ, आपका पहला अपीयर हुआ as a independent portion. Frederick second ने इसको क्या किया, दोनों को अलग बताया, एपोथेकरीज लिख दोगे। सोलहवीं शताब्दी में क्या हुआ, सोलह सत्रह में जेम्स इंग्लैंड थे जिन्होंने ग्रोसरी वालों को, फार्मेसी वालों को अलग बताया। सोलहवीं सत्रहवीं तक भैया अलग अलग देशों में फैल गया। फार्मासिस्ट इन्होंने बताया स्किल और नॉलेज का खेल होता है। उसके बाद आपका एपोथेकरीज एक्ट 200 सालों बाद आया। इन्होंने फार्मासिस्ट को एडवाइस किया कि आप सेफ एंड इफेक्टिव मेडिकेशन की डिस्पेंसिंग करो, दवा बनाओ, डॉक्टर को नहीं ये अधिकार है, डॉक्टर अगर करेंगे तो उनको क्या करेगा, एक्ट का उल्लंघन करेंगे। ये आया। उसके बाद ट्वेंटी सेंचुरी में फैलने लगा, फार्मासिस्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई। यूएसए की बात कर ले तो ओबरा 19 एक्ट आया है ना, जिन्होंने एक्टिवली फार्मासिस्ट को अधिकार दिया सारी चीजों का। ये आपका इंटरनेशनल सिनेरियो में लिख सकते हो। चलिए अब इंडियन सिनेरियो की बात कर ले। इंडिया में फार्मेसी कब आया, Community Pharmacy या एलोपैथी फार्मेसी कब डेवलप हुआ, क्या इंडिया की हिस्ट्री रही, इसको भी दो तीन स्लाइड में देख लेंगे। ये भी आपका ऐसे खत्म हो जाएगा और इसको भी लिख दोगे तो आपका एक नंबर खतरनाक एकदम नंबर मिल जाएगा। चलो इंडिया की बात कर लें तो भैया इंडिया में एलोपैथिक तो अंग्रेजों के समय आया, लेकिन इंडिया में आयुर्वेदिक तो बहुत पहले से है कि नहीं, पांच हजार सात हजार साल से पहले से है। लेकिन अगर बात कर ले इंडियन सिनेरियो एलोपैथिक की, तो भैया जो प्री इंडिपेंडेंस इंडिया था, आजादी के पहले जो Community Pharmacist थे वो आपका केमिस्ट और ड्रगिस्ट टाइप थे, इंग्लिश पैटर्न पे चलते थे केमिस्ट और ड्रगिस्ट। तो भैया जो केमिस्ट थे ब्रिटेन के, उन, वो जब इंडिया आए, ईस्ट इंडिया कंपनी जब अंग्रेज राज करते थे इंडिया पे, तो क्या होता था, कलकत्ता में आपका इस समय जो कोलकाता है, मद्रास में, चेन्नई में, मुंबई में, यहां पे क्या किया उन्होंने अपना केमिस्ट शॉप, ड्रगिस्ट शॉप खोला।
जो केमिस्ट आते थे आपके इंग्लैंड वगैरह से, उन्होंने ही क्या किया, कंपाउंडिंग की एक्टिविटीज हमें, उन्होंने क्वालिफाइड जो पर्सन थे यूके के, उन्होंने ही आपका जो लोकल यानी जो इंडिया के लोग थे उनको अनट्रेंड स्टाफ को ट्रेंड किया, उनको बताया, उनको समझाया कैसे यूज करना है, कैसे दवा बनानी है, कैसे कंपाउंडिंग, कैसे डिस्पेंसिंग। इंडिया के अंदर कौन से लोग, अंग्रेज लोग जब आए थे ना, अलग-अलग जगह अपनी फार्मेसी स्टोर किए या स्टेब्लिश किए, तो वो सिंपली आपका इंडिया में ही बताया गया। इंडिया में यूके के जो आपके फार्मासिस्ट थे, केमिस्ट थे, ड्रगिस्ट थे, उन्होंने बताया। तो सबसे पहले ये हिस्ट्री हो गई। फिर अगर बात करते हैं और मॉडर्न हिस्ट्री की बात कर ले भैया, जैसे ही जो केमिस्ट और ड्रगिस्ट थे वो पहले क्या इंडिया में एक तरह से ट्रेडर की तरह जानते थे, बोले तो दवा खरीदे बेचे, खरीदे बेचे, प्रिस्क्रिप्शन में क्या गलती है उनसे कोई मतलब नहीं, पेशेंट की कोई एडीआर तो नहीं आ रहा उनसे कोई मतलब नहीं। तो भैया अर्ली टाइम में क्या होता था, वो एज ए ट्रेडर होते थे, यानी कि कोई आपके प्रोफेशनल सर्विस को नहीं देते थे, यानी प्रोफेशनली कैसे सही दवा सही पेशेंट को सेफ इफेक्टिव दवा देना है, ये सब अपने मूल्यों का पालन उस समय नहीं करते थे, सिर्फ और सिर्फ खरीद फरोख्त होता था। आफ्टर इंडिपेंडेंस क्या हुआ, आजादी के बाद फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया का गठन हुआ कब, उन्नीस सौ उनचास में। ये लिख देना भैया, उन्नीस सौ उनचास में फार्मेसी एक्ट सेक्शन 3 के अंतर्गत आपका फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया का निर्माण हुआ, गठन हुआ उन्नीस सौ उनचास में, जो कि क्या रेगुलेट करती है, फार्मासिस्ट का education as well as pharmacist India में जो प्रैक्टिस करते हैं वो सबका सब कौन रेगुलेट करती है dear, pharmacy council of India. ठीक है, इसका गठन हुआ, इसको आप लिख सकते हो। इंडिया में जैसे डेवलपमेंट की बात की जाए, हिस्ट्री डेवलपमेंट आएगा, सब कुछ लिखोगे आप। और इन्होंने फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया ने क्या बताया कि जो डी फार्मा कोर्स है, 2 ईयर का डिप्लोमा कोर्स जो आप अभी पढ़ रहे हो, वो डी फार्मा कोर्स क्या है, मिनिमम क्वालिफिकेशन होगा इंडिया के अंदर। अगर कोई फार्मासिस्ट रजिस्टर्ड होना चाहता है, कोई प्रैक्टिस करना चाहता है एज अ फार्मासिस्ट, तो भैया उसको मिनिमम क्वालिफिकेशन 2 साल की डिप्लोमा होनी चाहिए, maximum B pharma, pharm D भी हो सकता है, है ना। तो ये आपकी हिस्ट्री रही है। फिर उसके बाद और डेवलपमेंट क्या हुआ फार्मासिस्ट के रिगार्डिंग, जो बी फार्मा होते थे, डी फार्मा तो मिनिमम हो गया, तो भैया बी फार्मा कोर्स भी लाया गया। तो बी फार्मा थोड़ा एडवांस स्टडी थी, तो वो आपका मोर फोकस किया गया इंडस्ट्री वाले एरिया में, कम्युनिटी फार्मासिस्ट वाले एरिया में। तो वहां पे आपका बी फार्मा आपके इंडस्ट्री में जा सकते हैं, कम्युनिटी फार्मासिस्ट भी बन सकते हैं। वो दवा का नॉलेज देना, दवा का डिस्पेंसिंग करना, दवा के बारे में बताना, क्योंकि भैया वो भी रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट है, डी फार्मा भी है, लेकिन थोड़ा सा उनको बेहतर नॉलेज है, ज्यादा पढ़े हैं, 4 साल पढ़े हैं, है ना। तो उस हिसाब से थोड़ा सा अदर अदर जो स्कोप है वो बढ़ता गया फार्मेसी का। और मेन प्रोफेशन हमारा कम्युनिटी फार्मेसी का एज ए ट्रेड रहता था। पहले क्या था, ट्रेड था, प्रोफेशन नहीं था भैया कि दवा मंगाया बेचा, प्रिस्क्रिप्शन में दिया, जितना दवा लिखा है दे दिया, लेकिन क्या सही है क्या गलती है, क्या एडीआर आ सकता है, क्या इंटरेक्शन हो सकता है, उससे कोई मतलब नहीं होता था। सिर्फ दुकान की तरह खरीद फरोख्त ट्रेडिंग होती थी। तो भैया एक सर्वे ने बताया, ऑब्जर्व किया कि 65% से ज्यादा जो फार्मेसी है वो नॉन फार्मासिस्ट के द्वारा क्या की जा रही है, चलाई जा रही है। जी हाँ, इंडिया के अंदर लगभग 60 से पैंसठ परसेंट फार्मेसी ऐसी है जिसमें कोई फार्मासिस्ट नहीं है, सिर्फ और सिर्फ फार्मासिस्ट का लाइसेंस, रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट का लाइसेंस खरीद लिए, उसको लगा दिए हायर करके, लेकिन बेच रहा है नॉर्मल आदमी बिना पढ़ा लिखा। तो भैया पेशेंट का रिस्क होगा कि नहीं? सेफ इफेक्टिव मेडिकेशन मिलेगी क्या? सिर्फ और सिर्फ फायदा कमाएंगे वो लोग, लेकिन सही दवा सही पेशेंट को प्राप्त हो, ये कौन इंश्योर करता है भैया जी? ये सिर्फ और सिर्फ फार्मासिस्ट तो इंश्योर करेगा। फिर उसके बाद 2001 में भी एक सर्वे हुआ, 2001 में एक सर्वे हुआ, उसमें बताया गया कि भैया जो फार्मासिस्ट है बानवे परसेंट हमारा कम्युनिटी फार्मासिस्ट हमारा एज ए ड्रग ट्रेडर्स है, एज ए क्या है, ड्रग ट्रेडर्स है ना। बानवे परसेंट जो फार्मासिस्ट है एक तरह से एज ए ड्रग ट्रेडर्स होते हैं। फिर 2002 में एक स्टडी हुई जिसमें रमेश एंड नागवी जी ने स्टडी किया, उन्होंने ये बताया 50% की जो फार्मासिस्ट है वो अनअवेयर है अपने प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। जी हाँ, उन्होंने भैया जब आपका अलग-अलग फार्मेसी पे जाके फार्मासिस्ट से बात की तो उनकी क्या प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उनका क्या मूल्य कर्तव्य है, उनसे वो अनभिज्ञ थे, उनकी उनको जानकारी नहीं थी कि भैया पेशेंट की मेडिकेशन हिस्ट्री देखना है, पेशेंट का रिकॉर्ड बनाना है, पेशेंट के प्रिस्क्रिप्शन को रिव्यू करना है, सेफ और इफेक्टिव मेडिकेशन लेना है। क्यों? क्या मेन रीजन था? मेन रीजन था कि भैया उनको ट्रेनिंग और नॉलेज अच्छे से नहीं दी गई है, उनका जो प्रोफेशनल सर्विस का नॉलेज वो कम है, लैक ऑफ प्रोफेशनल फीस, साथ ही साथ डॉक्टर की डिस्पेंसिंग, वो सब भी आपके कारण थे और रीजन थे जिसके कारण से आप या फार्मासिस्ट अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को नहीं समझ रहे थे, लगभग 50% लोग, सोच लीजिए। फिर उसके बाद कैसे डेवलपमेंट हुआ? इंडिया एक ऐसी कंट्री है जिसमें क्या होता है, बहुत क्या है भैया, ड्रग रिलेटेड प्रॉब्लम होते हैं। इतनी भीड़ है इंडिया के अंदर कि डॉक्टर इतने कम है इंडिया के अंदर कि भीड़ को संभाल नहीं पाते, हर एक पेशेंट को ख्याल नहीं रख पाएंगे, हर एक पेशेंट की मेडिकेशन हिस्ट्री नहीं देख पाएंगे। तो भैया हम आप जैसे फार्मासिस्ट जो नॉलेज रखते हैं दवा की, एडीआर की, फार्माकोलॉजी की, तो उनको भी तो आगे आना पड़ेगा ताकि ड्रग रिलेटेड प्रॉब्लम जो है, भीड़ है इतनी, उसको हम सॉल्व कर सकें। कोरोना आया था, डॉक्टर मिल नहीं रहे थे, जो आपके गांव-गांव में सेटअप था उन्होंने लोगों ने कई लोग की जान बचाई। तो भैया फार्मासिस्ट का रोल तो है ही, ऐसा तो है ही नहीं। तो इंडिया एक ऐसी कंट्री है जहां पे ड्रग से रिलेटेड प्रॉब्लम बहुत है, यानी कि पॉलीफार्मेसी की समस्या है, यानी एक साथ ढेर सारे आपका ड्रग यहाँ पे चल रहा है, ड्रग का डुप्लीकेशन हो रहा है, है ना। फिर साथ ही साथ आपका कह सकते हो अंडर डोजिंग वाली समस्या हो रही है, ड्रग का इंटरेक्शन हो रहा है, ड्रग का इनएडिक्वेट इंफॉर्मेशन मिल रहा है, ड्रग का गलत यूज हो रहा है। तो ये सब कई ऐसे ढेर सारे प्रॉब्लम इंडिया के अंदर है। और जो हैवी लोड है पेशेंट का, वो डॉक्टर का भी यहाँ पे दिमाग खराब होता है और डॉक्टर इतना लोड ले लेते हैं तो हर एक पेशेंट का इंफॉर्मेशन तो वो याद नहीं रखेंगे। दिन भर में दो ढाई सौ पेशेंट आ रहे हैं, किसका किसका हिस्ट्री याद करें। तो किसी को गलत दवा भी चली जाती है, किसी को ओवरडोज भी चला जाता है, किसी को क्या हो जाता है, मिसयूज भी हो जाता है। तो उस मिसयूज को, उस ओवरडोज को, उस गलत दवा को सुधारना, उसको बताना, डॉक्टर को इन्फॉर्म करना, किसका काम है डियर? सिर्फ और सिर्फ फार्मासिस्ट का ही तो काम है। किसका काम है डियर? सिर्फ और सिर्फ फार्मासिस्ट का काम है। साथ ही साथ अगर बात करते हैं जो कम्युनिटी फार्मासिस्ट है ना, वो आपका इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, एक लिंक प्रोवाइड करते हैं पेशेंट को, एज वेल एज जो डॉक्टर होते हैं, जो प्रिस्क्राइबर होते हैं, एक तरह से प्रिस्क्रिप्शन फिलर का काम करते हैं। और प्रिस्क्रिप्शन में जो गलतियां हैं, जो दवा देने में, दवा लिखने में जो गलती हो गई, वो कौन समझाएगा, कौन बताएगा? सिर्फ और सिर्फ कम्युनिटी फार्मासिस्ट ही बताएगा। क्लियर है? तो ये सारी चीजें डेवलपमेंट हुई। अब अगर बात करते हैं रिसेंट टाइम में क्या हुआ, रिसेंट टाइम में इंडिया हमारा यहाँ पे चेंज दिख रहा है। Community Pharmacy Practice जो हमारे इंडिया में है उसमें चेंज आ रहा है। जो न्यूली ग्रेजुएट फार्मासिस्ट हैं वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझ रहे हैं, पेशेंट के मेडिकेशन रिकॉर्ड को मेंटेन करते हैं, पेशेंट की काउंसलिंग करते हैं, पेशेंट की मेडिकेशन के बारे में जानते हैं, उनका जो परहेज है, डाइट है, उसके बारे में बताते हैं, उनका लाइफ स्टाइल में क्या चेंज करना है उसके बारे में बताते हैं, उनको हेल्थ स्क्रीनिंग सर्विस ऑफर करते हैं। तो अब जो है फार्मेसी प्रोफेशन बढ़ रहा है, बदल रहा है, अग्रसर है, सही दिशा में कदम ले रहा है, है ना। और आने वाले कुछ सालों में ये भी होगा कि सिचुएशन बेटर होगा और हमारा उसके लिए बेटर बनाने के लिए एक डॉक्टर ऑफ फार्मेसी बोले तो फार्म डी का कोर्स 2008 में, 2009 में बहुत फार्मेसी कॉलेज और यूनिवर्सिटी में इंडिया के अंदर लागू किया गया कि भैया फार्म डी जो करेगा नाम के आगे डॉक्टर लिखेगा, यानी कि डॉक्टर ऑफ फार्मेसी, फार्मेसी के डॉक्टर हैं, फार्मेसी में उनको नॉलेज है, वो प्रैक्टिस करेंगे और दवा लिखेंगे, दवा की चार्ज लेंगे, फीस लेंगे, सब कुछ करेंगे और नई ब्रीड तैयार होगी ताकि डॉक्टर पे जो लोड है वो लोड ट्रांसफर होके क्वालिफाइड प्रैक्टिसिंग फार्मासिस्ट पे आए, एज वेल एज वो क्या करे, उनका प्रोफेशनल नॉलेज भी इंक्रीज हो, फार्मासिस्ट जो आपके कम्युनिटी को सर्व भी कर पाए, हॉस्पिटल में भी प्रैक्टिस कर पाए, लोगों अपने क्लिनिक वगैरह पे भी प्रैक्टिस कर पाए और कुल मिला जुला के क्या हो, यहाँ पे वो बेटर प्रैक्टिस करे। ये भी इनका प्रावधान है किसका, जो फार्म डी वाले कोर्स है। सो, ये देख सकते हो हमने यहाँ पे आपका इंडियन सिनेरियो की बात कर ले तो इंडियन सिनेरियो में भी आपको यही सारी चीजें लिखनी है कि भैया कि पहले कब आया, जो आपके इंग्लिश लोग आए उनके द्वारा आया, उनके द्वारा इंडिया में हुआ, फिर आपका केमिस्ट ड्रगिस्ट ट्रेडर्स थे, ये आपका फार्मेसी एक्ट बना, फिर ये डिप्लोमा इन फार्मेसी को बताया, बी फार्मा वगैरह दिखा सकते हो, कितना अनअवेयर है, कितना रिपोर्ट वगैरह हुआ, ये सब डेवलपमेंट में दिख सकते हो, ये सारी चीज़ें आपका रीजन हो सकता था। फिर यहाँ पे इतना आपका इंडियन सिनेरियो लिख दोगे, फिर उसके बाद इंडियन सिनेरियो के बाद एक हमारा इंटरनेशनल सिनेरियो में आप देख ही लिए कि सोलहवीं सतावीं शताब्दी में, ठीक है, ये आ सकता है। उसके बाद आपका डिफिनीशन वगैरह याद कर लिए, इंट्रोडक्शन याद कर लिए, ये क्वेश्चन कर सकते हो। क्वेश्चन में कहोगे सर कम्युनिटी फार्मासिस्ट का रोल क्या था, वही पेशेंट की मेडिकेशन रिकॉर्ड बनाना, मेडिकेशन हिस्ट्री बनाना, प्रिस्क्रिप्शन रिव्यू करना और आपका कह सकते हो काउंसलिंग करना, मेडिकेशन चार्ट बनाना, ये सब लिख सकते हो। इंटरनेशनल इंडियन सिनेरियो लिख सकते हो। डेवलपमेंट ऑफ फार्मेसी एजुकेशन, वही आप लिख सकते हो कि भैया पहले डी फार्मा था, ये एक्ट बना, फिर धीरे धीरे अनअवेयर थे, धीरे धीरे प्रैक्टिस हो गई, यही सब इसमें पूरा का पूरा कहानी लिखनी है। हेडिंग अच्छे बनाइए, पॉइंट वाइज लिखिए, पॉइंट वाइज सारे टॉपिक को क्लियर करेंगे तो ये पूरा टॉपिक, पहला टॉपिक चैप्टर वन का आपका क्लियर हो जाएगा। इससे क्वेश्चन अगर आएंगे तो आप कर लोगे, एमसीक्यू भी आएंगे तो उसको कर लोगे। सो, उम्मीद होगी आज का चैप्टर, आज का ये जितने भी टॉपिक थे वो आपको समझ में आए होंगे। एक बार और, और जरूर रिवाइज कीजिएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा ताकि ये चैप्टर खत्म हो पाए और आपको समझ में आया होगा। अब आपका अगले चैप्टर, चैप्टर नंबर टू में मिलेंगे, तब तक के लिए इसको रिवाइज कीजिए, पढ़ाई करते रहिए, बुक वगैरह भी रिफर कीजिएगा। Thank you so much, all the very best.